मध्यकालीन भक्त कभीर जाति धर्म और संप्रदाय को नहीं मानते थे वो इन सब चीजों से दुनियादारी के चीजों से बहुत उपर थे कभीर दास कोई पढ़े लिखे किसी विद्याले और कॉलेज महा विद्याले में नहीं गए थे लेकिन उनके पास संत हरदय था वो प्रभु के अनन्ने उपा सकते वो पत्थर को भी पूजने की मना ही करते थे कि पत्थर को उपाहन को पूजने से क्या मिल सकता है मानविय मुल्यों का आज समाप्ति करण हो गया है आज हम लोग किसी के सुख दुख से कुछ नहीं लेते देते हैं किसी को कष्ट में कराते हुए छोड़ कर हम भाग जाते हैं लेकिन कभीरदास नहीं कभीरदास मानविय मुल्यों में जीते थे यह उनके दोहों से भी पनलक्षित होता है और ज्यान मिलता है कभीरदास किसी भाषा के अधिन नहीं थे वो सधुक्री थे साधु मिजाज के व्यक्ति थे संत थे और महान संत थे क्योंकि कभीर ने अपने गीतों में न तो स्वैंग लिखा गीतों को और नहीं किसी से लिखवाया वो तो गाते थे मस्ती में जूम कर गाते थे फल सरूप बाद में जोड तोड़ कर लिखने के कारण कहीं उनके दोहों में अबधी भाशा का प्रियोग कहीं उनकी कभीताओं में ब्रज भाशा का प्रियोग तो कहीं खरी हिंदी या हिंदी या कहीं कहीं सधुकड़ी भाशा का प्रियोग का दिखदर्शन होता है कबिर दास जी भक्कर थे उनको किसी की परवाह नहीं थी वो राम को भी उतना ही मानते थे रहिम को भी उतना ही मानते थे वो जाती पूच कर किसी की सेवा नहीं करते थे वो कश्ट में देखकर दुख में देखकर मानविय मुल्यों को प्रस्तुत करते थे कभीर दास जी का दोहा क्या है या कोई भी दोहा कोई भी साखी कोई भी कविता जब हम रहीम, कभीर संत तुलसी दास सूर दास, मीरा बाई इत्यादी के कविताओं को गीतों को, दोहों को साखियों को देखते हैं तो वो क्या है ये दोहे समाज के दरपण है, सामाजिक जीवन का दिखदर्शन इनके दोहे में मिलता है कभीरदास जी आज भी उतन ही महतुपुर्ण है जितना आज से मध्यकालीन यूग में भी वो महतुपुर्ण थे आज नहीं कई सोवर्ष पुर्ग कभिरदास जी का जन्म हुआ था तो आओ अब हम उनके कुछ कभिताओं को उनके कुछ दोहों को हम प्रस्तूत करें कभिरदास जी के दोहों को बड़े-बड़े संत लोग भी अर्थ नहीं लगा पातें क्यों क्योंकि उनकी भाषा में कभिरदास जी ने कहा एक जगह कि कभिरदास की उल्टी बानी बरसे कंबल भींजे पानी अब इसका अर्थ लगाना बहुत ही मुश्किल है कभिरदास जी गुरू के महत्यों को अपने कभिताओं में अपने दोहों में कहते थे सहजे सहजे सब गए सुद्वित का मरी काओं एक मेक है मिली रह्या दासि कभीरा राम कभीरा सहाज सहाज ही पुत्र सुद्वित धन अर्थाट दौलत और इस्त्री अर्थात पतनी और कामना यह सब भीराइंख सब नश्ट हो गए, सहज सहज कहते ही, कहते ही सहज सहज में ही सब चले जाते हैं, लेकिन दास कबीर दास जी ने कहा है, कि राम के साथ घुल मिलकर एक हो जाना ही सबसे बड़ा सहज है, कबीर दास जी यहां क्या कहते हैं, बच्चों समझ रहे हो, कबीर दास जी कहते हैं, कि स सभी सहज सहज में ही पुत्र धन इस्त्री और कामना अर्थात ये जो सांसारिक वस्तुएं हैं ये सहज सहज में ही सब नश्ट हो गए रहा क्या साथ में तो घुल मिलकर राम के साथ रहना सहज सहज सब कोई करें सहज सहज सब कोई करें सहज नचीने को सहज नचीने को पाँचु राखे पर सती सहज कही जैसो कबीरा सहज कही जैसो ये पाँचो क्या रखने को कह रहे हैं संत कबीर क्या कह रहे हैं ये पाँच क्या हैं ये पाँचों इंद्रियां जिनके वश्में हो गया वही सहज है कितना बढ़िया भाव है कबीर दास जीन ने कितनी अच्छी पंकी कही है कि सभी सहज सहज कहते हैं परंतु सहज है क्या इसे कोई नहीं चींता चींता मंदब अर्थ है पहजांता मैंने पहले ही कहा है बच्चों कि कभीर दास जी की भाषा में सधुकड़ी भाषा, ग्रामिन भाषा, सहज भाषा, जिसमें कोई आधंबर नहीं, कोई बनावती पन नहीं, कोई स्रिंगार नहीं, कोई उनको शब्द को ढूढ़ना नहीं पड़ता था कभीर दास जी के मन में जो आता था, वह एक सुरूप गरहन कर लेता था, इतने महान कभी थे हमारे संत कभीर, तो सहज सहज सभी कहते हैं, परन्तु सहज है क्या, इसे कोई नहीं पहचानता, जो पांचों इंद्रियों को प्रभु का अश्पर्ष करता हुआ, अर्थात उनका अनुभव करते हुए रख लेता है, उसे ही सहज ज्ञान प्राप्त कहना चाहिए, कितनी बढ़िया पंग्ती कही है, कभीर दास जी ने यह सब जूठी पंदगी परिया पंचे निवाइड साचे मारे जूठ पढ़ी काजी करे अकाज साचे मारे जूठ पढ़ी काजी करे अकाज कभी राओ काजी करे अकाज करें आपना ही वो बिघाड़ता है अपना ही वो नष्ट करता है कबीर काजी स्वादी बसी रम्ह ते तब दो चड़ी मसिती एक एक है तब दाजी कहते हैं कि काजी स्वाद के वशिभूत होकर स्वाद के वशिभूत होकर दो ब्रह्म्हों की हत्या करता है एक वह पशु जिसका वह मान्स खाता है एक उसकी हत्या करता है और दूसरा साक्षात ब्रह्म जिसकी वह अभेलना करता है अभेलना करना भी एक प्रकार की हत्या मानी जाती है बच्चों तो मस्जिद पर चल कर कहता है कि इश्वर एक है फिर जम्राज के दर्बार में यह सब कैसे सच्छा सिद्ध हो सकता है कैसे सच्छा सिद्ध कर सकता है वो कहता है कि इश्वर एक है खुदा एक है ऐसा कहता है लेकिन वो हत्या करता है अगर इश्वर एक है तो वो हत्या नहीं करेगा इस पर कभीर दाशी ने कितने अच्छी पंक्ती कही है काजी मुल्ला धम्यां जल्या तुमी कैसा तुमी कैसा तुमी कैसा दिल थे दीन विसा तुमी कैसा दिल थे दीन विसारी आउ करद लई जबहु आठी कभीराओ करद लई जबहु आठी कभीरर। करद जलई जमुआ कबीरा कबीरा करद लई जमुआ कबीरा कि अ अघन कात quieren जमुआ कबीरा करद लई जमुआ का难 के फन मोआ कॉआ को रखना और गाद जमुआ को पे अका लगाद करद मुआ को अ